आप सभी को हैप्पी वर्ल्ड बुक डे। हर साल 23 अप्रैल को दुनिया भर में वर्ल्ड बुक डे मनाया जाता है। इस दिन को विश्व पुस्तक और कॉपीराइट डे भी कहते हैं। विश्व पुस्तक दिवस को किताबें पढ़ने, प्रकाशन और कॉपीराइट के लाभ को पहचानने और बढ़ावा देने के लिए मनाया जाता है। किताबें न केवल हमारा ज्ञान बढ़ाती हैं, बल्कि अकेलेपन में सच्चे फ्रेंड का रोल भी निभाती हैं। पढ़ने की आदत को बढ़ावा देने के लिए ही वर्ल्ड बुक डे का आयोजन हर साल यूनेस्को द्वारा किया जाता है। इसी उपलक्ष्य में गुलजार की एक कविता आप सबके लिए। किताबें झांकती हैं बंद अलमारी के शीशों से। किताबें झांकती हैं बंद अलमारी के शीशों से, बड़ी हसरत से तकती हैं। महीनों अब मुलाकातें ही नहीं होती। जो शामें उनकी सोहबत में कटा करती थी, अब अक्सर गुजर जाती हैं कंप्यूटर के पर्दों पर। बड़ी बेचैन रहती हैं किताबें, उन्हें अब नींद में चलने की आदत हो गई है। वो कदरें वो सुनाती थी कि जिनके जो रिश्ते वो सुनाती थी वो सारे उधरे उधरे हैं। कोई सफ़ा पलटता हूँ तो एक सिसकी निकलती है। कई लफ्जों के मानी गिर पड़े हैं, बिना पत्तों के सूखे टुंड लगते हैं वो अल्फाज, जिन पर अब कोई मानी नहीं उगते। ज़बां पर जो जायका आता था, जो सफ़ा पलटने का, अब उंगली क्लिक करने से बस झपकी गुजरती है। किताबों से तो जाती राब्ता था, वो कट गया है। कभी सीने पर रख कर लेट जाते थे, कभी गोदी में लेते थे, कभी घुटनों को अपने रिहल की सूरत बनाकर नीम सजदे में पड़ा करते थे, छूते थे जबी से। वो सारा इल्म तो मिलता रहेगा आइंदा भी, मगर वो जो किताबों में मिला करते थे सूखे फूल और महके हुए रुक्के, किताबें मंगाने, गिरने, उठाने के बहाने रिश्ते बनते थे, उनका क्या होगा? वो शायद अब नहीं होंगे।